हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं माइक। फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और माइक बनाना चाहते हैं घर पर, तो फ्रेंड्स कैसे बना सकते हैं, वो भी बहुत कम बजट में और अच्छा माइक बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको क्या क्या चाहिए होगा, किस तरह बनाना है, हम इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने वाले हैं, ताकि आप भी घर पर ही एक अच्छा माइक बना सके, वो भी बहुत कम बजट में। अगर आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है तो भी आप घर पर ही बना सकते हैं अच्छा वाला माइक। तो फ्रेंड्स, उसके लिए क्या क्या चाहिए, मैं आपके सामने यहाँ पे कुछ मटेरियल्स रखा हूँ, जो आज इस मटेरियल को यूज करके हम माइक बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के साथ बने रहिए। तो आपको करना क्या है फ्रेंड, देखिए यहाँ पे हमने एक खाली पाइप लिया है जो बेकार पड़ा था, और सब बेकार ही चीज़ है, और इसी चीज़ से मैं एक अच्छा माइक बनाकर दिखाने वाला हूँ फ्रेंड, और उसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा आएगा। तो फ्रेंड्स, आपको देख लेना है, यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे एक खाली पाइप है जो हमने ले रखा है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके सामने एक और ये चीज़ है, क्या है, ये है फोम, जो ये सोफ़ा वोफा बनता है फ्रेंड्स उसमें यूज किया जाता है इसको, तो वो वाला फोम है, या डेकोरेट किया जाता है शादी विवाह में, वही वाला फोम है, आप देख सकते हैं। ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा कहीं पे भी, और ऐसा पाइप आपको कहीं पे भी मिल जाएगा। लगभग तीन इंची का पाइप होना चाहिए। और यहाँ पे हमने चाकू के बजाय एक ब्लेड लिया हूँ, ताकि काटने उटने का काम यहाँ पे लगेगा, तो काटने के लिए। और यहाँ पे फ्रेंड्स एक सेलो टेप है, जो मतलब जोड़ने ओड़ने के लिए काम आएगा, सेलो टेप। और फ्रेंड्स, हम माइक जिसका बनाने वाले हैं वो है एक ईयरफोन। आप देख सकते हैं ईयरफोन है जो मेरे पास बेकार पड़ा हुआ है, और मैं इसी को एक अच्छा माइक बनाकर दिखाने वाला हूँ कैसे आप घर पर बना सकते हैं अगर आपके पास भी एक ईयरफोन बेकार पड़ा हुआ है तो। तो फ्रेंड्स, इसको हम कैसे बनाएंगे, आप इस वीडियो के साथ बने रहिए, देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले देखिए इसको हम देखिए यहाँ पे पाइप जो है इधर की तरफ पैकिंग है, इसको हम कट कर लेते हैं। तो कट करने के लिए हम यूज करेंगे इस ब्लेड का। देखिए इस ब्लेड से मैं इसे कट कर लेता हूँ, और कट करने के बाद से फ्रेंड्स आगे क्या करना है वो भी हम आपको पूरी डिटेल के साथ बारीकी से दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। देखिए यहाँ पे हमने कट कर दिया, अब इसको कर देते हैं साइड में। अब फ्रेंड्स करेंगे क्या, देखिए थोड़ा सा आपको कॉटन का कपड़ा की आवश्यकता पड़ेगी, जो हमने यहाँ पे ले रखा है, देख सकते हैं। ऐसे टुकड़े आपको इतने ही पतले के चाहिए, मतलब देख सकते हैं इतना लंबा होना चाहिए। और दो ठो हमने ऐसे ही लिए हैं कपड़े। फ्रेंड्स, अब करना क्या है, देखिए यहाँ पे जो आपका ये माइक है यानी कॉलर ईयरफोन है, इसको यूज करना है। तो आपको कैसे करना है फ्रेंड्स, हम आपको दिखाने वाले। ये जो हमारा फोम है फ्रेंड्स, इसको इसके अंदर हम लगाएंगे, किस तरह लगाएंगे हम आपको दिखाने वाले। तो सबसे पहले फ्रेंड्स इसको क्या करेंगे, ये जो हमारा फोम है इसको हम करेंगे कटिंग। देखिए कैसे करना है। देखिए इसको इतना मोटा है तो इसको बीच में से हम कटिंग करेंगे इस तरह। आप देख सकते हैं यहाँ से हम कटिंग कर रहे हैं इसको। और इसको कटिंग करने के बाद से फ्रेंड्स आगे क्या करना है वो भी हम आपको दिखाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कटिंग हम कर दिए और कुछ इस तरह का आपको कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह का कटिंग कर लेना है, देख सकते हैं। इस तरह का कटिंग करने के बाद से फ्रेंड्स अब आपको करना क्या है, देखिए ये जो आपका ईयरफोन है इसको यहाँ पे इस तरह देखिए इसको फिट कर लेना है ऊपर की तरफ। यहाँ पे ये फिट हो गया, आप देख सकते हैं इतना पे कर लेना है फिट। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको करना क्या है, इसको थोड़ा और ऊपर कर लेना है, इतना आधा मतलब इसका पार्ट जो है इसमें जो माइक लगा हुआ है इसका पार्ट ऊपर थोड़ा होना चाहिए। और फिर से फ्रेंड्स आपको इसको ये जो सेलो टेप है इसका हेल्प लेना है और इस पर सेलो टेप लगा देना है ताकि ये बाहर ना निकले। तो इस पर देखिए हम सेलो टेप लगा दे रहे हैं। और सेलो टेप लगाने के बाद से फ्रेंड्स आगे क्या करना है वो भी हम आपको दिखाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे सेलो टेप लग चुका। अब इसको यहाँ से भी हम कर देंगे पैक। देखिए इसका पैकिंग करने के लिए यहाँ से सेलो टेप की आवश्यकता ही पड़ेगी और यहाँ से सेलो टेप हम ले लेंगे। देखिए यहाँ पे चिपक गया है और इसको देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आ गया सेलो टेप। अब इसको यहाँ पे भी हम लगा देते हैं। देखिए इसको इस तरह पूरा अच्छी तरीके से लगा देना है ताकि वायर न सरके। तो फ्रेंड्स इस तरह करने के बाद से देखिए इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं। और कट करने के बाद से फ्रेंड्स अब करना क्या है, सेलो टेप के साइड में रखेंगे तो इस तरह का कर लेना है आपको। अब ये जो वायर है फ्रेंड्स इस वायर को आपको क्या करना है हम आपको बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। और देखिए फ्रेंड्स ये जो आपका माइक है यानी ईयरफोन का माइक है, इसको आप करना ये है, देखिए यहाँ पे इसको अंदर कर दें हम इतने पे। अब ये जो कपड़ा है फ्रेंड्स, कपड़ा इसको करना है इस तरह। देखिए ये जो वायर है इसको पीछे कर लेना है और इसको इस पे ढकना है इस तरह। आप देख सकते हैं हम इस पे पूरा अच्छी तरीके से इसको लपेट देंगे। और लपेटने के बाद से फ्रेंड्स आगे क्या करना है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो आपको इस तरह फटाक से लपेट लेना है। हम लपेट लेते हैं दोनों कपड़ा इस पे।
तो देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह का हमने इसे लपेट दिया और लपेटने के बाद से फ्रेंड्स इस पर हम सेलो टेप का हेल्प लेंगे और यहाँ इसको सेलो टेप से इसको चिपका देंगे ताकि ये जो हमने इस पर राउंड लपेट रखे हैं वो खुले ना। तो इस पर हम लपेट लेते हैं अच्छी तरीके से। देख सकते हैं हमने इस पर लपेट लिया। अब इसको करना क्या है फ्रेंड्स, इसे ब्लेड से हम क्या करेंगे, इस टेप को यहाँ से आप कट कर लेंगे। कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे इसको देखिए कुछ इस तरह का हो गया। फ्रेंड्स अब करना क्या है, देखिए आपका जो ये वायर है इस वायर को इसमें आपको डालना है, इसके लास्ट सिरे में लाकर आपको इस तरह से निकाल लेना है। और फिर फ्रेंड्स देखिए इसको हम इस तरह करेंगे और इसको पूरा वायर जो है अंदर मतलब कर लेंगे। अंदर करने के बाद से फ्रेंड्स ये जो हमारा दोनों ईयरफोन है इसको भी अंदर कर देंगे। अब यहाँ से हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको धीरे धीरे अंदर की तरफ करेंगे। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको धीरे से आराम से इसको लगाना है, नहीं तो जो आपका माइक है फ्रेंड्स बाहर की तरफ निकल जाएगा तो बिल्कुल बेकार हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हम जो तरीका बता रहे हैं फ्रेंड्स सेम वैसे ही आपको करना है ताकि आपकी माइक जो है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बन जाए और आप आसानी से एक अच्छा माइक घर पर ही बना सके, वो भी बहुत कम बजट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम माइक को यहाँ पे पूरी अच्छी तरीके से यहाँ पे कवर कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे, और इस तरह से करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पूरा अच्छे तरीके से लग चुका है। अब आपको करना क्या है फ्रेंड्स, इसको थोड़ा हम इस तरह कर देंगे। देखिए यहाँ पे, और इस तरह से करने के बाद से फ्रेंड्स अब आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पे जो हमारा वायर है इसको इस तरह हिला कर देख लेंगे, हमारा जो मतलब इसमें जो ईयरफोन का था वो हिल तो नहीं रहा है, तो पूरी अच्छी तरीके से फिट हो गया है। अब आपको करना क्या है फ्रेंड्स, इसको यहाँ पे देखिए, इसको यहाँ पे जो ये बाहर की तरफ निकला हुआ है इसको हम पूरी अच्छी तरीके से यहाँ से सेलो टेप से चिपका देंगे। देखिए यहाँ पे हम इसे पूरी अच्छी तरीके से इसे चिपका देते हैं और आपको भी ऐसा ही कर लेना है। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से, तो ये हमारा फ्रेंड्स पूरा मतलब अच्छी तरीके से चिपक गया है। अब इसको यहाँ से ब्लेड से हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, आपको काट लेना है। तो देखिए यहाँ से हमने कट कर लिया। अब ये जो है फ्रेंड्स हमारा माइक रेडी हो चुका है। अब इसको हम यूज करके दिखाने वाले हैं।
तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही मतलब हाथों में लेकर आप देख सकते हैं बहुत ही मतलब फील मतलब लग रहा है आपको कि कितना मज़ा आ रहा है देखने में। तो इस तरह का बनने के बाद से फ्रेंड्स देखिए मैं अब इसको अपने मोबाइल फ़ोन में एक बार ट्राई करके दिखा रहा हूँ। तो उसके लिए हम माइक लगा रखे हैं अपने, तो उस माइक को रिमूव करेंगे मोबाइल से, तब तक वीडियो को स्किप करना पड़ेगा। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं ये माइक जो है हम अपने अपने मोबाइल फ़ोन में लगा रखे हैं और यहाँ पे हम आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम कृष्णा है और आप देख रहे हैं Sikho Jano Technical. तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में नॉलेजेबल वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसकी साउंड क्वालिटी और ये जो हमारा माइक है फ्रेंड बहुत ही अच्छी तरीके से बन चुका है। तो अब इसको हम रिमूव कर देते हैं और फिर अपना माइक इसमें लगा लेते हैं और फिर आगे की तरफ हम बात कर लेते हैं आपसे जो कहना है। तो दोस्तों फाइनली अब हम अपना माइक लगा चुके हैं जो हम यूज कर रहे हैं इसमें, और ये देख सकते हैं मैंने मोबाइल फ़ोन से रिमूव कर दिया यानी अलग कर दिया। तो दोस्तों इस तरह आप बहुत कम बजट में एक अच्छा माइक घर पर ही बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये ईयरफोन आपको अगर आपके पास ईयरफोन नहीं है तो मार्केट से 25 या 30 रुपये के मिल जाते हैं, 25-30 रुपये में ही आपको मिल जाते हैं। तो आपको 25-30 रुपये ही सिर्फ खर्च करना पड़ेगा, यानी लगभग 25 रुपये में एक ईयरफोन मिल जाता है, क्योंकि होलसेल प्राइस में बहुत कम बजट में आता है और आपको 25 या 35 में अच्छा ईयरफोन मिल जाएगा। और फिर आपको उस ईयरफोन को यूज कर लेना है अपने माइक के लिए। तो कैसे बनाना है आपको पूरा पता चल गया। और यहाँ पे जो मैंने मटेरियल यूज किया आप देख सकते हैं, सेलो टेप यूज किया, एक कपड़ा थोड़ा सा यूज किया और जो फोम होता है वो यूज़ किया, और एक कबाड़ से हमने उठा रखा था एक पाइप। ऐसे ही आपको पाइप कहीं से भी कोई भी पाइप हो आप यूज कर लेना। और एक ब्लेड लिया मैंने काटने के लिए। तो दोस्तों ये माइक कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो, अगर आप भी बनाना चाहते हो तो बना लीजिए बहुत ही कम बजट में, और हमारे ख्याल से बहुत ही अच्छा है। अगर आप एक बिगनर हो तो आपके लिए इस तरह का माइक बनाना बहुत ही अच्छा रहेगा। और दोस्तों एक बात और कहना चाहूँगा, अगर ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।